हेलो बच्चों, यदि आप कक्षा 10 के स्टूडेंट हैं, आप board exam 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा board exam ने 2023 का एग्ज़ाम पैटर्न उसको पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया है। अब 2023 से जितने भी सब्जेक्ट हैं उनमें 20 क्वेश्चन जो होंगे वो ऑब्जेक्टिव होंगे और 50 क्वेश्चन सब्जेक्टिव होंगे, जिनको हमें लिख के आंसर देना। बाकी जो 20 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होंगे उनको आपको सॉल्व करना है और उसका आंसर केवल ओ एम आर शीट पर देना, उसको कॉपी में नहीं लिखना है। मतलब उसका ऐसे नहीं करना है पहले का ये सही है, दूसरे का ये सही है, तीसरे का ये सही है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं लिखना है जैसे कि हम पहले करते आ रहे थे। तो किस प्रकार से इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है, कैसे ओ एम आर शीट में भरना है, ये सारी चीज़ें हम लेकर के आए हैं। इसके लिए हमने सीरीज स्टार्ट की है जो कि सब्जेक्ट मैथ को लेकर के इसके एक से पंद्रह जितने भी चैप्टर हैं सबसे हमने दस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं उन सबको सेलेक्ट किया है और हर एक चैप्टर में, हर एक वीडियो में हर एक चैप्टर से 10-10 क्वेश्चन लिए गए हैं। ये इस सीरीज़ का लास्ट वीडियो है, यानी अगर आप चैनल पर नए हो तो आप बाकी सारे वीडियो भी देख सकते हैं। ये हमारा पंद्रहवां वीडियो है जिसको हम इसमें 141 से लेकर के 150 के बीच भरेंगे। इसमें भी हम 10 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए, लेसन ये है बारहवां लेसन, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। इसका हम पहला क्वेश्चन सबसे पहले सॉल्व करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करेंगे, हमें जो कॉपी मिलेगी बोर्ड में वहाँ पे हम इस तरह से रफ कार्य उसके लास्ट पेज से एक दो पेज पे ऐसे रफ कार्य ले लेंगे। इसी पे हम रफ कार्य करते जाएंगे, यानी क्वेश्चन को सॉल्व करते जाएंगे और ओ एम आर शीट में भरते जाएंगे। तो चलिए, इसका पहला क्वेश्चन है, यदि किसी अर्धवृत्त का परिमाप बाईस बटे सात सेंटीमीटर है तो इसका व्यास होगा। तो अर्धवृत्त का परिमाप वेरी बहुत ही सिंपल तरीके से हम बताएंगे, बहुत ही इजी होगा। इस तरह से सबसे पहले एक आप अर्धवृत्त बना लीजिए कुछ इस प्रकार से। इसका परिमाप हमें ज्ञात करना है। तो अर्धवृत्त का परिमाप बहुत लड़के क्या करेंगे, उनको पता है जैसे क्षेत्रफल हम निकालते हैं अगर अर्धवृत्त का, तो क्या करते हैं, जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है उसके बटे दो कर देते हैं तो वो क्या हमारा वृत्त का अर्धवृत्त का क्षेत्रफल निकल जाता है। अगर हम परिमाप में ऐसे कर दें, जो वृत्त का परिमाप होता है, सबसे पहले लिखिए वृत्त का परिमाप, वो कुछ इस प्रकार से होता है। इस, इस लेसन में आपका सबसे इम्पोर्टेंट फार्मूला है, इसलिए आप सारे फार्मूले को याद कर लीजिए। वृत्त का परिमाप होता है टू पाई आर. इस तरह से अगर हम अर्धवृत्त का परिमाप ज्ञात करें, अर्ध वृत्त का परिमाप का परिमाप, तो अर्धवृत्त का अगर परिमाप अगर इस तरह से हम लिख दें टू पाई आर बटे दो, तो दो से दो कट गया पाई आर, तो ये बिल्कुल भी गलत होगा।
आपको बता दें ये बिल्कुल गलत होगा। परिमाप होता क्या है? परिमाप वो रेखा दर्शाती है जिससे ये जो भी हमने यहाँ पे डिजाइन बना रखा है वो बन जाए। जैसे हम वृत्त को बनाते हैं तो वो इस तरह से एक ऐसे ये लाइन, इस लाइन की लंबाई जो होगी इसी को हम परिमाप कहते हैं। अगर हमने वर्ग बनाया तो ये जितनी भी हम लाइनें खींच रहे हैं जितनी लंबी, यही परिमाप होगा। यानी हमारे पेन को इस आकृति को बनाने में जितनी दूरी तय करनी पड़ी वही परिमाप होता है। तो अगर हम अर्धवृत्त को देखें, अर्धवृत्त यहाँ पे जैसे है तो इसको बनाने के लिए यहाँ से ऐसे हम चलेंगे ऐसे, तो फिर वापस यहाँ पे आएंगे, यानी इतनी दूरी जो हमें तय करनी पड़ी यही परिमाप होता है। तो अभी जो हमने वृत्त बनाया यहाँ से यहाँ तक, तो ये क्या था, ये गोले का केवल ये पूरा हो गया क्या परिमाप। अगर हम बीच से ऐसे काटें तो अभी हमने अगर इसका आधा कर दिया, हमने क्या किया, इसका आधा कर दिया जो वृत्त का परिमाप था, तो हमें केवल ये दूरी मिली। ये यहाँ से इस प्रकार से देखिए, हमें केवल ये इतनी दूरी हमने तय कर ली। अगर हमने वृत्त के परिमाप को आधा कर लिया एक बटे दो, तो हमें केवल क्या है, ये एक चांद के जैसे हमें बच गया। अब बाकी जो हमने अर्धवृत्त में ये जो दूरी चली है ये इसमें नहीं इंक्लूड हुआ, तो इसमें हम वो भी जोड़ लेंगे। तो यहाँ से लिखेंगे हम जो वृत्त का परिमाप, अर्धवृत्त का परिमाप होगा, ये गलत हो गया। अब दूसरा हम जो लिखेंगे अर्धवृत्त का परिमाप वो होगा पाई आर, अभी जो निकला यानी ये चांद वाले का हिस्सा आधा हिस्से का हो गया, अब प्लस ये देखिए ये भी आर होता है ये भी आर, यानी यहाँ से केंद्र है ये दोनों आर आर, ये हो जाएगा टू आर, यानी हमें टोटल इतनी दूरी तय करनी पड़ेगी। और इस तरह से ये फार्मूला निकल जाता है। अगर आप आर कॉमन ले लें हम, pi plus two into R, ये अर्धवृत्त का परिमाप हो जाता है। तो कभी भी गलती मत करिएगा, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल जब हम निकालते हैं अर्धवृत्त का, तो उसमें हम एक बटे दो और वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर रख देते हैं, तो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल निकल जाता है। बट अगर आपने परिमाप में ऐसे कर दिया, ये, ये निकाल दिया, तो ये गलत होगा। तो इसको या तो आप फार्मूला याद कर लीजिए या किस तरह से हमने बताया वो चीज़ें जान लीजिए। तो चलिए इसको हम हल करेंगे, अब इसी पे हम मान रख लेंगे। तो इसमें दिया था परिमाप बाईस बटे सात, यहाँ पे रखेंगे बाईस बटे सात बराबर पाई प्लस टू, यानी कि बाईस बटे सात, यहाँ भी पाई का मान हम रख लेंगे plus two into R, R का मान हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ से हो जाएगा, ये हो जाएगा बाईस बटे सात बराबर, यहाँ से हम सात एलसीएम लेंगे लेंगे तो ये पा सॉरी बाईस प्लस सात दूना चौदह बटे सात इंटू आर, सात से सात हमारा डिवाइड हो जाएगा, ये हो गया बाईस और ये बराबर दो चार और दो छः और दो एक तीन छत्तीस बराबर आर. तो ये हमारा आर बराबर आ गया बाईस बटे छत्तीस। इसको हम काटते हैं, इसको हम अगर डिवाइड कर लेते हैं दो से ग्यारह दूना बाईस और दो से दो एक कम दो और दो तिया छः, तेरह, ग्यारह बटे तेरह। कुछ हमारा आंसर इस प्रकार से आ रहा है। तो जो क्वेश्चन का अर्धवृत्त का परिमाप बाईस बटे सात है, इसका व्यास होगा दो से इसमें हम गुणा कर लें तो ये हो जाएगा बाईस बटे तेरह। आंसर कोई नहीं आएगा इसमें क्योंकि कोई भी मैच नहीं कर रहा है। तो चलिए इसमें हम ऑप्शन नंबर डी कर लेते हैं, कोई नहीं।
चलिए, यानी कि पहले का ऑप्शन नंबर डी, इस तरह से आप भर लीजिए। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, दूसरा क्वेश्चन, सात सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त का क्षेत्रफल निम्न में से होगा। सात सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त का क्षेत्रफल, तो ध्यान दीजिए यहाँ पे दिया क्या है, सबसे पहले क्वेश्चन को आप पढ़िए, सात सेंटीमीटर व्यास, यानी इसका जो व्यास है वो सात सेंटीमीटर है। कई बच्चे क्या गलती करते हैं कि जो आर होता है, जो हमारी त्रिज्या होती है, उसके स्थान पर अगर हम सात सेंटीमीटर रख देंगे तो क्वेश्चन का आंसर कुछ और ही आ जाएगा। इसलिए सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, सात सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त का क्षेत्रफल। तो वृत्त का क्षेत्रफल बहुत ही ईजी है, वृत्त का क्षेत्रफल फार्मूला होता है, इसमें सबसे ज़रूरी आपको फार्मूला ही है, हमने बता दिया वृत्त का क्षेत्रफल। अगर आपको फार्मूला नहीं याद है तो आप कोई भी क्वेश्चन इसका हल नहीं कर पाएंगे। पाई आर स्क्वायर ये होता है, वहाँ पे दिया हुआ था व्यास सात सेंटीमीटर, यानी टू आर बराबर सात सेंटीमीटर, तो आर बराबर हो जाएगा सात बटे दो, यही मान यहाँ पे रख लेंगे। पाई का मान बाईस बटे सात और आर के जगह पे सात बटे दो का होल स्क्वायर, तो यहाँ से हो जाएगा बाईस बटे सात गुणे, इसको लिख लीजिए सात गुणे सात बटे दो बटे दो, तो ये सात से सात कट जाएगा, दो से ग्यारह दूना बाईस, ऊपर हो जाएगा ग्यारह सत्ते सतहत्तर बटे दो सेंटीमीटर स्क्वायर, यही हमारा आंसर आ जाएगा सतहत्तर बटे दो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ऑप्शन नंबर में हम देख लेंगे, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा सतहत्तर बटे दो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो चलिए इसमें हम कर लेते हैं दूसरे का ऑप्शन नंबर सी। जितनी भी कंफ्यूजन है आपकी सारी दूर हो जाएंगी इसमें, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन वो सभी अलग-अलग प्रकार के हैं। तो जित इस तरह से आप अगर अभी से प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं तो एग्जाम में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। चलिए तीसरा क्वेश्चन हम देखते हैं। ये कुछ इस प्रकार से है, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के चतुर्थांश का परिमाप क्या होगा। ध्यान देखिए क्या लिखा हुआ था, वृत्त के चतुर्थांश। तो हम कोई वृत्त लेते हैं, ये कोई एक वृत्त हो गया, इसका बोला चतुर्थांश, मतलब इसको चार हिस्सों में अगर हम डिवाइड कर दें तो जो एक हिस्सा बचता है इसका परिमाप क्या होगा। अभी हमने क्या बताया, जैसे हमने अर्धवृत्त का परिमाप निकाला उसी तरह अब इस चतुर्थांश का परिमाप निकालेंगे। ध्यान दीजिए कितना दूरी आपको चलना पड़ा। पहले तो वृत्त का परिमाप, जो इस चतुर्थांश का जो परिमाप होगा वो क्या होगा, चतुर्थांश का परिमाप, चतुर्थांश का परिमाप आप भी कर सकते हैं, बहुत ईजी, बस आप ध्यान दीजिए कि कितनी दूरी तय करनी पड़ रही है। अगर हम यहाँ पे पेन रखते हैं, ठीक, यहाँ से यहाँ चले, फिर यहाँ से यहाँ, यहाँ, ये दोनों क्या है, ये आर है, ये भी आर है, तो पहले तो टू आर ये दोनों हो गया, तो लिख सकते हैं हम टू आर और प्लस, अब ये दूरी कितनी होगी, हमने जब, जब अर्धवृत्त का निकाला, ये चांद जैसा जो पूरा टुकड़ा था, तो हमने एक बट्टे दो करके और वृत्त का परिमाप रख दिया। अब हमें एक टुकड़े का निकालना है तो एक बट्टे चार और वृत्त का परिमाप होता है टू पाई आर. यहाँ से अब इसको निकाल लेंगे तो यहाँ से हो जाएगा ये हो जाएगा दो दूना चार और पाई आर. यहाँ से अगर हम यहाँ से आर कॉमन ले लें तो यहाँ बचेगा टू और प्लस यहाँ पाई बाई टू। ये हमारा क्या होगा, एक चतुर्थांश का परिमाप होगा। तो इसे आंसर पहले क्वेश्चन में देखिए सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के चतुर्थांश का परिमाप, तो आर के जगह पे सात दिया हुआ है, बस रख लीजिए। तो सात गुणे दो प्लस पाई का मान बाईस बटे सात और नीचे दो यानी सात दूना चौदह, तो ये हो जाएगा सात और चौदह दूना अट्ठाईस प्लस बाईस बटे चौदह, तो ये हो जाएगा सात, सात से इसको काट देंगे सात दूना चौदह, तो यहाँ बचेगा ऊपर आठ दो दस का जीरो हासिल एक, दो दो चार पचास बट्टे दो, दो से ये पच्चीस बार, यानी पच्चीस सेंटीमीटर। आंसर इसमें देख लीजिए कहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा तीसरे का है पच्चीस सेंटीमीटर, तो तीसरे का ऑप्शन नंबर बी हम भर लेंगे पच्चीस सेंटीमीटर। हमने बता दिया आपको सारे फार्मूले पता होने चाहिए, आप केवल वृत्त के याद कर लीजिए, बाकी आप सारे जो है निकाल सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन में आप बस किस तरह से निकालता है वो जान लीजिए। 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के चाप की लंबाई 10 पाई सेंटीमीटर है, इस चाप के कोण का माप होगी, ठीक, इसके कोण का माप होगी। जैसे कोई हम लेते हैं एक, एक वृत्त है, क्वेश्चन को ही पढ़े, एक 12 सेंटीमीटर त्रिज्या, यानी इसकी जो त्रिज्या है ये क्या है, 12 सेंटीमीटर है। वृत्त के चाप की लंबाई, चाप कोई ऐसे एक चाप ले लिया गया, यही होता है चाप, ये कहीं भी एक छोटा सा हम चाप ले लें ऐसे, इसको मिला देते हैं कि लंबाई 10 पाई है, यानी इसकी जो लंबाई है वो क्या है, 10 पाई है। ये इस चाप के कोण का माप होगी, इस चाप के कोण यानी ये जो कोण यहाँ पे अंतरित करती है थीटा, इसी का मान पूछा जा रहा है। तो इस चाप की लंबाई होती क्या है, तो इसको हम लिखते हैं थीटा बाई 360 इंटू चाप की लंबाई होती है, ठीक, चाप की लंबाई। तो इसका फार्मूला होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे टू पाई आर. ये जो वृत्त का परिमाप है हमारा ये हो गया, और ये थीटा बाई तीन सौ साठ। चाप की लंबाई यहाँ पे दिया था दस पाई बराबर थीटा, ये हमें ज्ञात करना तीन सौ साठ इंटू टू पाई, और आर का मान दिया हुआ था बारह, सब रखा गया, पाई से पाई कट गया, दो से दो पच्चे दस और ये बारह तिया छत्तीस, तीस बार में। तो थीटा का मान आया, यहाँ से जब इसका तिर्यक गुणा कर देंगे तो यहाँ से थीटा बराबर आ जाएगा तीन पच्चे पंद्रह यानी एक सौ पचास अंश। थीटा का मान एक सौ पचास अंश। ऑप्शन में हम देख लेते हैं, चौथे का ऑप्शन नंबर ए सही होगा एक सौ पचास अंश। चलिए पांचवा इसको आप ओ एम आर सीट में भर लेते हैं, चौथे का ए।
ओ एम आर सीट भरते समय बहुत ही सावधानी रखिए, क्योंकि अगर आप कोई भी गलत सर्किल को अगर आप कलर कर देते हैं या भर देते हैं तो उसको आप सही नहीं कर सकते। चलिए पांचवा क्वेश्चन है, यदि एक वृत्त का परिमाप और उसका क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर हैं तो उस वृत्त की त्रिज्या है। ध्यान से देखिए क्या लिखा है, एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है। हम बराबर नहीं लिख सकते, क्यों? टोटल इसको बराबर नहीं लिख सकते, इसलिए ये संख्यात्मक रूप से बराबर है, क्योंकि परिमाप जो होता है वो सेंटीमीटर में होता है और क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, या कोई भी हो मात्रक, ये मात्रक होता है तो ये मात्रक का स्क्वायर होता है, वर्ग मात्रक होता है, इसलिए केवल ये संख्यात्मक रूप से बराबर है। उस वृत्त की त्रिज्या है, तो वृत्त का पहले आपको फार्मूला लिखना होगा कि वृत्त का परिमाप होता क्या है। तो वृत्त का परिमाप टू पाई आर बराबर वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, ये दोनों क्या है, बराबर है। तो लिखा है उस वृत्त की त्रिज्या, तो त्रिज्या ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक आर से एक आर खत्म, पाई से पाई, तो आर का मान क्या आ गया दो, आर का मान दो। बहुत ही ईजी था, बस आपको मान रखना है। तो पांचवें का ऑप्शन नंबर ए दो, इसको हम भर लेंगे। चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कर दिया करिए, ये सारी मेहनत हम आपके लिए ही करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छठवां क्वेश्चन है, चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसका कोण नब्बे अंश है। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, तो हमने बताया अभी क्षेत्रफल जब ज्ञात करते हैं, जब इस तरह का दिया हो, जैसे इस तरह से कोई वृत्त है, इस पे कोई त्रिज्यखंड इस तरह से है जो कि नब्बे अंश का कोण बनाता है, ये नब्बे अंश है, तो ये जाहिर बात है कि नब्बे अंश इस तरह से हो जाएगा, ये इतना बड़ा होगा, ये यानी एक चतुर्थांश के तरह हो जाएगा। चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या, इसकी जो त्रिज्या है वो चौदह सेंटीमीटर है, यानी ये चौदह सेंटीमीटर हो गया। इसी का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है, त्रिज्यखंड, इसका जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर, यही होता है। बस इस तरह से आप निकाल लीजिए। ये ठीक उसी का क्वेश्चन है। ये किस तरह से ये थीटा बटे हम लोग 360 लिखते हैं ये भी आपको बता देते हैं। जैसे अगर आप थीटा के जगह पे इस पूरे वृत्त को ले लीजिए, मान लीजिए पूरे वृत्त का अगर हमें क्षेत्रफल निकाला हो तो थीटा के स्थान पे क्या लिख देंगे हम, ये पूरा वृत्त ऐसे हो जाएगा यानी 360। तो जब 360 बटे 360 रखते हैं तो ये कट के एक हो जाता है। इस प्रकार से हमें केवल पाई आर स्क्वायर का मान ज्ञात करना होता है। यही वृत्त का हम क्षेत्रफल लिख देते हैं पाई स्क्वायर, पाई आर स्क्वायर. अगर हमें किसी कोण को दे दिया गया, यानी कि कोई एक त्रिज्यखंड दे दिया गया, उसका जब क्षेत्रफल निकालना है तो हम क्या करेंगे, तो थीटा बटे तीन सौ साठ रख लेंगे। थीटा का जो भी मान आएगा तो इससे ये हमारा इसकी जो जितने में ये रहेगा वो हमें पता चल जाएगा। चलिए देखते हैं, थीटा का मान 90 डिग्री है, नब्बे अंश बटे तीन सौ साठ, गुणे पाई का मान बाईस बटे सात गुणे आर जो दिया हुआ था हमारा चौदह का होल स्क्वायर। तो चलिए इसको अब रखते हैं नब्बे से नौ चौक छत्तीस, चार बार में कट जाएगा, यानी एक एक बटे चार गुणे बाईस बटे सात गुणे इसको चौदह गुणे चौदह लिख सकते हैं। सात से सात दूना चौदह, दो दूना चार, फिर दो सत्ते चौदह, ऊपर हो गया बाईस गुणे सात यानी कि बाईस, दो सत्ते चौदह का चार हासिल एक, दो दूना चार, एक पाँच, एक सौ चौवन, ये क्या होगा सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि क्षेत्रफल था। तो चलिए इसमें ऑप्शन में देखते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो छाठवें का ऑप्शन नंबर बी हम भर लेंगे इस तरह से। जो भी डाउट्स हो वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं हम हमसे। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, सातवां क्वेश्चन। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं। अगर आप नहीं पढ़े होंगे तो आपको दिक्कत होगी। जैसे एक घड़ी की मिनट की सुई जिसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर है, इस सुई द्वारा 5 मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी इस तरह के भी क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं क्योंकि ये आपके बुक में दे रखा। तो चलिए देखते हैं। मान लीजिए एक घड़ी होती है, ये भी क्या है, एक वृत्त के तरह होती है। एक घड़ी एक वृत्त के तरह होती है। मान लीजिए कोई मिनट की सुई है जिसकी लंबाई दे रखी है चौदह सेंटीमीटर, यही वृत्त की क्या करेगी, त्रिज्या का काम करेगी। यह ऐसे चलते चलते एक सर्किल का एक सर्किल बनाएगी। तो इसने बोला मिनट की सुई पाँच मिनट में कितने अंश का कोण बनाएगी। तो ये आप ध्यान से पहले देखिए, अगर ये एक चक्कर लगाती है, एक चक्कर में कितने मिनट तय करती है, तो साठ मिनट तय करती है। हमें पता है मिनट वाली सुई अगर साठ मिनट चल जाए तो वो एक चक्कर तय कर लेती है, यानी साठ मिनट में वो कितने अंश का कोण बनाती है, तो तीन सौ साठ अंश का कोण बनाती है। तो वो एक मिनट में कितने अंश का कोण बनाएगी, सबसे पहले ये ज्ञात कर लीजिए कि एक मिनट में कितने अंश का कोण बनाएगी। तो एक मिनट में जो बनाएगी वो, वो कुछ इस प्रकार से होगा, तीन सौ साठ डिवाइडेड इंटू साठ, तो जीरो से जीरो, छः छः छत्तीस, तो एक मिनट में जो बनाएगी वो, वो कितना होगा, छः अंश का कोण वो बनाएगी। और अगर इसे हम पाँच से गुणा कर दे, पाँच मिनट में कितने अंश का कोण बनाएगी, पाँच छक्के तीस, यानी तीस अंश का कोण बनाएगी वो कितने मिनट में, पाँच मिनट में। तो इस तरह से अगर नहीं समझ में आया तो इस तरह से आप देख लीजिए, ये होता है मान लीजिए बारह, ये है हमारा तीन, इसके बीच में एक, ये एक होता है, एक दो होता है। अगर ये कोई, ये टोटल जो हो गया, ये कितने अंश का कोण हो गया, ये नब्बे अंश का कोण बन गया, बारह से तीन नब्बे अंश, जो कि कितने मिनट चलती है, पंद्रह मिनट। अगर ये यहाँ रहती, अगर ये पाँच मिनट चलती तो ये तीस, दस मिनट चलती तो ये टोटल साठ अंश का कोण बनाती, और फिर अगर ये पंद्रह मिनट चल जाता तो टोटल नब्बे अंश। इस तरह से भी आप ज्ञात कर सकते हैं कि ये तीस अंश का कोण बना रही है, या तो आप डिवाइड करके भी ज्ञात कर सकते हैं कि वो पाँच मिनट में तीस अंश का कोण बना रही है। अब क्षेत्रफल बहुत ईजी है, जो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा, अब ये एक त्रिज्यखंड बन गया ऐसे, इसी का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होगा थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से थीटा का मान है तीस अंश, अभी हमने ज्ञात किया तीन सौ साठ गुणे बाईस बटे सात, पाई का मान हो गया, आर जो लिखा हुआ था ये कितना चौदह, चौदह गुणे चौदह, आर स्क्वायर है तो चौदह गुणे चौदह। तो यहाँ से तीस से इसको काटेंगे तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, यानी बारह बार में, बारह बार में ये कट गया। यहाँ से सात दूना चौदह, दो छक्के बारह, ये आ गया दो छक्के बारह, <coughs> दो छक्के बारह। इसमें हम ज्ञात करेंगे और आगे अभी गुणा करते जाइए, ऑप्शन मिल जाएगा। तो दो छक्के बारह, ऊपर बचा क्या हमारा चौदह बचा, यहाँ से फिर काट लेंगे, दो सत्ते चौदह, दो तिया छः, तो सात दूना चौदह का चार हासिल एक, सात दूना चौदह पंद्रह, यानी एक सौ चौवन बटे तीन सेंटीमीटर स्क्वायर, यही क्षेत्रफल उसका होगा। तो इसमें ऑप्शन में हम देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही होगा इसका, एक सौ चौवन बटे तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो चलिए सातवें का हम ए भर लेंगे इस तरह से। ये क्वेश्चन आप बहुत इजी लगा लेंगे, ये समझाने में बस टाइम लग रहा है, बाकी एक बार आप अगर समझ गए तो आप अपने आप से बहुत ही इजी में लगा सकते हैं। इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले चाप की लंबाई क्या होगी जो वृत्त के केंद्र पर साठ अंश का कोण अंतरित करता है। इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले चाप की लंबाई, अभी बताया हमने कि चाप की लंबाई जो होती है वो इस फार्मूला जो होता है चाप की लंबाई, चाप की लंबाई, इसका फार्मूला होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे pi, sorry two pi r, two pi r, इसी पे हम रख देंगे। तो चाप की लंबाई यानी थीटा का मान यहाँ पे दे रखा था साठ अंश और त्रिज्या जो है इक्कीस सेंटीमीटर, यानी साठ बटे तीन सौ साठ और पाई टू और पाई का मान बाईस बटे सात और गुणे त्रिज्या जो है इक्कीस सेंटीमीटर, इक्कीस सेंटीमीटर। इस तरह से ये हो जाएगा, ये छः बार में कट जाएगा टोटल, ये हो जाएगा सात त्रिक का इक्कीस और ये तीन दूना छः और दो से दो, यानी इसका जो मान आया वो बाईस। तो ये बाईस सेंटीमीटर इसकी लंबाई आई। तो यहाँ पे ऑप्शन में हम देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा, आठवें का ऑप्शन नंबर ए बाईस। इस तरह से इसको हम भर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, नौवां क्वेश्चन, त्रिज्या आर वाले वृत्त के उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण पी अंश है। बहुत ही इजी है, बस हमने क्या बताया, त्रिज्यखंड का क्या पूछा हुआ था, क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। तो त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल इसका होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर. थीटा का मान यहाँ पे दिया पी अंश, यानी पी अंश बटे तीन सौ साठ गुणे पाई, पाई रखा है पाई, और आर के जगह पे कैपिटल आर दिया आर स्क्वायर. अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन में देखिए पी बटे एक सौ अस्सी टू पाई आर, ये भी नहीं है, पी बटे एक सौ अस्सी पाई आर स्क्वायर, ये भी नहीं है। फिर तीसरा देखते हैं पी बटे तीन सौ साठ टू पाई आर नहीं, पी बटे सात सौ बीस टू पाई आर स्क्वायर. अगर हम इसमें ऊपर नीचे दो से गुणा कर दें, इसमें पी बटे इसमें दो से गुणा करेंगे तो ये सात सौ बीस हो जाएगा और पा, टू पाई आर स्क्वायर. देखिए अब ऑप्शन मिल गया हमारा कौन सा, ऑप्शन नंबर डी। ये आपको बस कंफ्यूज करने के लिए इस तरह के भी ऑप्शन आ सकते हैं, तो आप पहले इसको या तो इसको यहाँ से दो से काट लेंगे तो ये तीन सौ साठ, तो पी बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर ये भी आ जाएगा। तो चलिए नौवे का ऑप्शन नंबर डी हम भर लेते हैं। ये आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे भी क्वेश्चन में दे सकते हैं ऑप्शन, नौवे का ऑप्शन नंबर डी। तो अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की तो आप एग्जाम में ज़रूर कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए अगर प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं अभी से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, दसवां क्वेश्चन। किसी अर्धवृत्ताकार खेत का क्षेत्रफल इतना है तो उसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो अर्धवृत्ताकार क्षेत्रफल हमें पता है क्या, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो पाई आर स्क्वायर, तो अर्धवृत्त का क्या होगा एक बटे दो पाई आर स्क्वायर. अर्ध वृत्त का क्षेत्रफल तो ये होगा एक बटे दो पाई आर स्क्वायर. तो ये दिया हुआ है अर्धवृत्त का क्षेत्रफल उन्नीस दशमलव दो पाँच, तो इसको लिखेंगे उन्नीस दशमलव दो पाँच बराबर एक बटे दो, इसका मान होगा बाईस बटे सात और आर स्क्वायर हमें यानी आर का मान हमें ज्ञात करना है। तो चलिए अब करते हैं इसको, दो से ये हो गया ग्यारह और ये हो जाएगा उन्नीस दशमलव दो पाँच गुणे सात बटे ग्यारह गुणे सॉरी ग्यारह, यहाँ से ग्यारह को इधर पक्षांतर कर देंगे फिर आर स्क्वायर. अब ऊपर नीचे हम सौ से गुणा कर दें जिससे दशमलव खत्म हो जाए, तो आर स्क्वायर बराबर आ जाएगा उन्नीस उन्नीस पच्चीस यानी ये हो गया और गुणे सात बटे ग्यारह गुणे सौ, यानी ऊपर नीचे हमने क्या किया सौ से गुणा कर दिया। तो अब देखिए ग्यारह से इसको काटते हैं तो ग्यारह ग्यारह कम ग्यारह यहाँ से बचा आठ, ग्यारह सते सतहत्तर और यहाँ से बचा ग्यारह सत्तर सतहत्तर तीन दो पाँच, पाँच बचा, तो यहाँ से हो जाएगा ग्यारह पचपन पचपन, एक सौ पचहत्तर गुणे सात बटे सौ, ये हमारा आ गया एक सौ पचहत्तर गुणे सात बटे सौ। और एक सौ पचहत्तर का हम गुणनखंड कर लेते हैं, एक सौ पचहत्तर पाँच से जाएगा पहले, पाँच पाँच तिहाई पंद्रह, उसके बाद बचा कितना दो, पाँच पचे पच्चीस, फिर पाँच से पाँच सात पैंतीस, फिर सात से सात एक कम सात। तो इसका जो गुणनखंड आया वो पाँच गुणे पाँच गुणे सात, और एक हमारा ये सात था बटे इसको लिख सकते हैं दस गुणे दस। तो ये हमारा देखिए अगर आर का मान अगर हम ज्ञात करें यहाँ से तो आर स्क्वायर का मान ये था, आर का मान जो होगा तो ये एक एक हम ले लेंगे, यानी अंडर रूट से बाहर आएंगे ये, तो एक एक हो जाएंगे पाँच गुणे सात बटे दस, तो हो जाएगा सात पाँच पैंतीस बटे दस, तो ये हो जाएगा तीन दशमलव पाँच। यही हमारा क्या होगा, त्रिज्या होगा तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो इसमें ऑप्शन में देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही होगा तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। तो चलिए भर लेते हैं जल्दी। हम इस पूरे सीरीज़ का यानी जो टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन है इसका हम पीडीएफ भी अपलोड करने वाले हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको सारी चीज़ें मिल सके। Thanks for watching.